डॉक्टर पारदीवाला ने कहा कि रात भर वज़न कम करने का प्रयास किया गया। पेरिस ओलंपिक में विनेश फोगाट को बड़े वज़न के कारण अयोग्य घोषित किए जाने के बाद भारतीय दल के मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर दिनशा पारदीवाला ने बताया कि मंगलवार को तीन बाउट लड़ने के बाद विनेश का वज़न तेज़ी से बढ़ा, जिसके बाद मेडिकल टीम ने विनेश का वज़न कम करने के लिए पूरा प्रयास किया है। वज़न कम करने में खुराक, पानी व अन्य चीज़ों का ध्यान रखना पड़ा है। इसके अलावा एथलीट को पसीना भी निकालना होता है। पारदीवाला के अनुसार विनेश के तीन बाउट थे, इसलिए उनको डिहाइड्रेशन से बचाने के लिए कुछ मात्रा में पानी देना पड़ा। हालाँकि देखने में आया है कि बाउट के बाद विनेश का वज़न सामान्य से अधिक बढ़ रहा था। इसके लिए कोच ने विनेश पर सामान्य प्रक्रिया शुरू की और उन्हें पूरा भरोसा था कि रात के बाद विनेश का वज़न नियंत्रण में आ जाएगा। हमने विनेश का वज़न कम करने के लिए सब उपाय किए हैं। यहाँ तक कि विनेश के बाल भी काटे, उनके कपड़ों को भी छोटा किया गया, लेकिन इन सब प्रयासों के बाद भी वज़न कम नहीं हो पाया है। फ़िलहाल विनेश को स्थानीय ओलंपिक पाली क्लिनिक में तरल पदार्थ दिए जा रहे हैं। उनकी सभी स्थिति सामान्य है। उन्होंने पीटी उषा से भी बात की है। वह शारीरिक तौर पर बिल्कुल सामान्य है, लेकिन तीसरे ओलंपिक में भी पदक नहीं जीत पाने का मानसिक कष्ट है।